नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर मेरे YouTube channel digital function पर। फिर मैं आपके लिए एक और नए वीडियो लाया दोस्तों, आज बात करेंगे फिर से kirana ganit Kaise samjhe। इसका दोस्तों मैं पार्ट टू लेके आया हूँ, पार्ट वन मैंने बना दिया है, आप देख सकते हो प्ले लिस्ट में जाके। तो आज मैंने आपके लिए पार्ट टू बनाया है, kirana ganit Kaise samjhe। दोस्तों दोस्तों इस वीडियो में जो मैं बताऊंगा आपको, इसमें जो बताऊंगा मैं, जैसे कई बार क्या है, ग्राहक जब आता है अपन से भाव पूछता है, मान लीजिए किसी चीज़ का भाव पूछा और हमने बताया पचास रुपये, तो उसने बोला हमें छः सौ ग्राम दे दो वो सामान, तो हमें पता नहीं कितना देना है, कितने रुपए का वो सामान होएगा, यानी कि हमें वजन वो बताएगा ग्राहक और हमें भाव पता है, तो हमें ये पता करना है कि वह वस्तु कितने रुपए की होगी। तो इसी पर मैंने वीडियो बनाया है, आसान से समझेंगे और ट्रिक के माध्यम से समझेंगे, जिससे आपको जल्दी से जल्दी उसको, अ, उसके रुपए पता करने में, अ, जिससे आप जल्दी से जल्दी उसको पता कर सकेंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। इससे पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं या पहली बार है, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, क्योंकि दोस्तों मैं किराना स्टोर पर जनरल स्टोर से संबंधित वीडियो बनाता रहता हूं। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों जान लो आप कि एक किलो में एक हज़ार ग्राम होता है, एक किलो में एक हज़ार ग्राम होता है। ये आपको हमेशा ध्यान होना चाहिए आप यदि दुकानदारी करते हो तोलने वाली, जिसमें आपका वजन का काम होता है, जिस दुकानदारी में आपको ये पता होना चाहिए। नए दुकानदार को ज़रूर मालूम, नए दुकानदार को ज़रूर मालूम होना चाहिए, पुराने को मालूम होता है दोस्तों। दोस्तों बात करें फॉर्मूला क्या है, आप देख सकते हो वस्तु का वजन व वस्तु का मूल्य, यानी वस्तु का भाव क्या है और वस्तु का वजन। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों मैंने पहले ही क्वेश्चन बना लिए हैं जिससे मैं आपको ईजी से समझा पाऊँगा। तो आप देखो दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ, जैसे मान लीजिए आटे का भाव पैंतीस रुपये किलो है, ग्राहक ने हमसे पूछा आटा क्या रुपये किलो है, तो आपने बताया पैंतीस रुपये किलो है। ग्राहक ने बोला 600 ग्राम मुझे आटा दे दो, तो आटा कितने रुपए का होगा ये आपको पता होना चाहिए। आटे का भाव पैंतीस रुपये किलो है तो 600 ग्राम चा-, आटा कितने रुपए का होगा। तो दोस्तों ये सीधा सा फॉर्मूला मैं आपको बताता हूँ कैसे करना है। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले देखिए आपको इस पे क्या लिखा है, वस्तु का वजन। वस्तु का वजन कितना है दोस्तों, 600 ग्राम है। अपन 600 लिखेंगे इधर, फिर मल्टीप्लाई करेंगे। वस्तु का मूल्य कितना है दोस्तों, पैंतीस रुपये। अब इसको अपन ऐसे करेंगे कैलकुलेटर से, तो आप ऐसे करोगे, फॉर्मूला लोगे 600 मल्टीप्लाई 35, तो आपका आ जाएगा इक्कीस हज़ार। तो आपको इसमें इजी करना है, यानी कि इक्कीस रुपये का वो आटा होगा 600 ग्राम, लेकिन इक्कीस हज़ार आ रहा है। आपको इजी ट्रिक बता दूं, इसको आपको सीधा भाग करना है एक हज़ार से। कितने से भाग करना है, एक हज़ार से। तो क्योंकि एक हज़ार से क्यों करना है दोस्तों, एक के जी में एक हज़ार ग्राम होता है दोस्तों, ये इजी बनाने के लिए है। तो आपका इक्कीस रुपये आंसर आ जाएगा, यानी इक्कीस रुपये का छः सौ ग्राम आटा हो गया दोस्तों। क्वेश्चन है, चीनी का भाव यदि चालीस रुपये है तो पाँच सौ पचास ग्राम चीनी कितने रुपए की आएगी। अब आपको जल्दी से करना है तो यही फॉर्मूला आपको अपनाना पड़ेगा। वस्तु का वजन कितना है दोस्तों, पाँच सौ पचास ग्राम, इसको मल्टीप्लाई करेंगे। और जो वस्तु का मूल्य कितना है दोस्तों, चालीस रुपये, तो आपको चालीस लिखना है। अब बराबर मैं आपको करके दिखाता हूँ। देखो वस्तु का वजन जो है साढ़े पच, वस्तु का मूल्य है साढ़े पाँच सौ ग्राम, उसको हम मल्टीप्लाई करेंगे चालीस, यानी कि वस्तु का मूल्य भाव है जो चालीस रुपये किलो है। अब इधर बाईस हज़ार आ गया, यानी बाईस रुपये की चीनी होगी साढ़े पाँच सौ ग्राम। लेकिन अपन इसको ईजी बनाने के लिए जैसा मैंने बताया आपको एक हज़ार से भाग करना है दोस्तों, ये बाईस रुपये आपका आंसर आ जाएगा दोस्तों। अब एक और उदाहरण दोस्तों आपको बता दूं मैं, दाल का भाव एक सौ बीस रुपये किलो है, तो दोस्तों पंद्रह सौ ग्राम, यानी इसको पंद्रह सौ ग्राम को डेढ़ किलो भी बोलते हैं, क्योंकि पंद्रह सौ ग्राम यानी एक किलो पाँच सौ ग्राम भी बोलते हैं। तो दाल कितने रुपए की होगी, तो वही फॉर्मूला लगाएंगे। पंद्रह सौ रुपये दोस्तों, पंद्रह सौ, पंद्रह सौ ग्राम दोस्तों दाल है, उसको मल्टीपल करेंगे। वस्तु का मूल्य कितना है, एक सौ बीस रुपये किलो दाल है, उसको हम कैलकुलेटर से करेंगे, आपको मैं दिखा देता हूँ। पंद्रह सौ मल्टीप्लाई वन ट्वेंटी यानी कि एक सौ अस्सी हज़ार रुपये आ गया। अब इसको आप इजी बनाएंगे तो एक हज़ार से इसको भाग कर दें तो एक सौ अस्सी रुपये दोस्तों इसका आंसर है। यानी कि डेढ़ किलो दाल जो पंद्रह सौ ग्राम दाल है एक सौ बीस रुपये के भाव से कितने रुपए की होगी, एक सौ अस्सी रुपये की दोस्तों। ये इजी ट्रिक है दोस्तों, आराम से आप कर सकते हो। नए दुकानदारों को इसकी ज़रूरत पड़ती है, इस वीडियो से वो सीख सकते हैं। दोस्तों वीडियो में इन्फॉर्मेशन कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद दोस्तों।